फरीदवाद के बल्लवगड में बीते सप्ता पहले एक चोरी हुई थी जिसमें करीब 10 लाग की कीमत के मुवाइल चोरी किये गए थे अब इस मामले में नया मोड आया है आई आपको इस रिपोर्ड में बताते हैं नमस्कार मैं हूँ देवेश यादव और आप देख रहे हैं टीवी नहीं दरसल बल्लवगड में एक अर्मान टेलीकॉम मोगाईल सोरूब में बीते साथ अक्टूबर की रात को शटर उखाड कर 10 लाग की मोगाईल की चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया था चोरी की पूरी वारदात शोरूब में लगे अलगला की सिसी टीवी केमडर में कह दूई थी और इनी फोटोज के आदार पर अब चारो आरूपियों को फरीदवा सेक्टर पे चैसी की टीम ने नेपाल के वार्डर से मॉवाइल सहीद गिरफतार करने में बड़ी सफलता असल किया है जिनाब पुलिस ने पांच दिन की रिमांड पर ले लिया है और पूस्ताच चल रही है बल्लबगट के अंदर साथ और आठ अक्तुबर की रात को एक मॉवाइल की दुकान में अर्मान टेली कम्मुनिकेशन नाम की दुकान थी जिसके अंदर चोरी की वारदात को कुछ अंजान चोरो के दौरा अंजान दिया गया था अर इसी संदर में क्राइम ब्रांच सेक्टर 85 की टीम है जिसके सब-इंस्पेक्टर जोगंदर इंचार्ज है इनकी टीम ने इस पर काम करते हुए चार आरोपियों को गिर्फतार किया गया है सबही आरोपियों को राणि गंच नेपाल बोल्डर से क्राइम ब्रांच 85 पी टीम गिरेफतार किया गया है इन लोगों ने अर्मान टेली कम्यूनिकेशन की जो दुकान है बल्लबगड में वहां से 24 मॉबाइल फोन जो लगब 10 लाख रुपे की गिमत के जो मॉबाइल थे 24 मॉबाइल फोन के चुड़ाय थे रात को शटर तोड़ करके सभी अरोपियों को पांच दिन के पुलिस रिमांड पे लिया गया है और इनने अभी प्रारम्डिक पुष्टाच के अंदर 10 अन्य वारदात जो इन्होंने बल्लबगड शहर के अंदर ओल्ड एरिया के अंदर पल्ला, खराय, कोतवाली इन अरिया के अंदर अन्य वारदात जो इन्होंने अभी तक की पुष्टाच के अंदर कुभूजी है पुलिस ने सभी आरोपियों को रानी गंज नेपाल वोडर से ग्रफतार किया है इसी पिक्राइम अमन यादब ने आज प्रेस कॉन्फरेंस के मैध्यम से मीडिया को जानगारी देत हुए बताया कि मास्टरमाइंड रोज मौममद ने अपने कुछ साथियों के साथ मिलकर अर्मान टेलीकॉम मौवाइल शोरूम की कई दिन तक रेकी की थी और रेकी करने के बाद इस वारदात को अंजम दिया था आरोपी इन मौवाइलों को नेपाल में बेचने की फिराक में थे क्योंकि इंडिया में ये मौवाइल बेच नहीं पाते आरोपी उने मौवाइल शोरूम से कुल 24 मौवाइल फ़न चोरी किये थे पुलिस को मुताविए की आरोफी काफी शातिर है इससे पहले भी इन्होंने 10 वारदातों को अंजम दिया है बेराल पुलिस मामले की जाच कर रही हो और अगले 5 दिन बाद इन्हें फिर कोट में पेश किया जाएगा